इगो, इगो का हिंदी मीनिंग होता है एहंकार, मैं, एहम, आपा, दंब, एहमबाद, दोस्तों इसको एक्जम्बल की रिए समझते हैं, इसका एक और एक्जम्बल समझते हैं, ओनली दा इगो इसरील, केवल एहंकार ही बास्तविक है, लेकिन एहंकार में एहंकार नहीं है, दोस्तों एहंकार एक बहुत ही बुरी चीज़ है, जैसा कि आपको पता भी है, रावन के एहंकार नहीं रावन के लंका को दोस्त किया था तो दोस्तो एहंकार से हमें बचके रहना है और एहंकार का जो मीनिंग होता है इंग्लिश में उसको हम बोलते हैं इगो दोस्तों उम्मिद करता हूँ आपको इस word का meaning अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और ऐसी ही informative वीडियो देखने के लिए चैनल पर well icon को press करने पिल्कूल न भूलें ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपता हो सबसे लाले पुश्ट किरा है Thank you